Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे T. S. Eliot की poem portrait of a lady के बारे में। थॉमस स्टर्न्स एलियट एक American British poet, essayist, publisher, playwright, literary critic और एडिटर थे। उन्हें 1948 में लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ मिला। प्रेजेंट poem को 1910 या 11 में लिखा गया था। इसमें लेडी का कैरेक्टर रियल लाइफ से लिया गया है और वो मॉडर्न एज की फ्रस्ट्रेटेड और बोर्ड वुमेन को रिप्रेजेंट करती है। इस poem की theme man women relationship and its failure है। तो चलिए शुरू करते हैं। poem की शुरुआत तीन लाइन के एपिग्राफ से होती है जो मार्लो के द ज्यू ऑफ माल्टा से लिया गया है और इसका poem की थीम से थोड़ा संबंध है जिसमें एडल्ट्री को दिखाया गया है और बाद में वो औरत मर जाती है, जबकि इस poem में लेडी एक यंग मैन को फंसाने की कोशिश करती है लेकिन उसे कोई सफलता नहीं मिलती। Among the smoke and fog of a December afternoon, you have the scene arrange itself as it will seem to do. तो इस सीन का संबंध लंदन में दिसंबर के एक दिन से है जहां स्मोक और फॉग, धुंध और कोहरा भी है। और आप बहुत अच्छे से ये सीन इमेजिन कर सकते हैं, ये सीन खुद ब खुद अरेंज हो जाता है। With I have saved this afternoon for you and four wax candles in the dark room, four rings of light upon the ceiling overhead. तो जैसे ही लवर लेडी के चैम्बर में आता है, वो कहती है ये दिन मैंने आपसे मिलने के लिए ही रिजर्व किया है। और रूम चूँकि थोड़ा अंधेरा था तो वहाँ चार मोमबत्तियाँ जलाकर रोशनी की गई है जिससे वे सीलिंग पर लाइट के चार सर्किल फॉर्म करते हैं। An atmosphere of Juliet's tomb prepared for all the things to be said or left unsaid. तो रूम का सीन जूलियट की कब्र के जैसा ही है जब जूलियट आधी जिंदा और आधी डेड पड़ी थी। सीन थोड़ा टेंस है, कोई इसके बारे में बहुत कुछ बता सकता है या कह सकता है, या बेटर होगा कि कुछ भी नहीं कहा जाए। We have been, let us say, to hear the latest Pole transmit the preludes through his hair and fingertips. और इसके पहले वो एक पॉलिश म्यूजिशियन के कॉन्सर्ट में भी गए थे जहां उन्होंने पियानो के म्यूजिशियन का इंटरप्रिटेशन देखा और फील किया कि उसके बाल और उंगलियां संगीत से रोमांचित हैं। Preludes means a piece of music. So intimate this Chopin that I think his soul should be resurrected only among friends, some two or three, who will not touch the bloom that is rubbed and questioned in the concert room.
चॉपिन एक बहुत महान आर्टिस्ट है, लेकिन he is at his best जब वो अपने दोस्तों के एक छोटे ग्रुप में, जिसमें दो या तीन दोस्त हैं, वहाँ वायलिन बजाए, तब उनका संगीत इंटीमेट और सुपर्ब होता है। वो पब्लिक परफॉर्मेंस में अपने बेस्ट नहीं है क्योंकि वहाँ वो ऑडियंस के रिस्पॉन्स के बारे में श्योर नहीं रहते। And so the conversation slips among velleities and carefully caught regrets through attenuated tone of violins mingled with the remote cornets. और फिर उनकी बातचीत शिफ्ट हो जाती है उस लेडी की इच्छाओं और डिज़ायर्स पर और उन चीज़ों की उसकी रिक्वेस्ट पर जो उसने अपनी लाइफ में मिस कर दी। और उसकी जो आवाज़ थी वो ऐसी थी कि वायलेंस के वीक नोट्स, ट्रम्पेट्स के डिस्टेंट यानी रूखे नोट्स दोनों मिक्स हो गए हों। एंड बिगिंस, और वो कहना शुरू करती है, You do not know how much they mean to me, my friend, and how rare and strange it is to find. तुम्हें पता नहीं है मेरे लिए मेरे दोस्तों का क्या महत्व है। वे मेरी ज़िंदगी को खुशनुमा बनाते हैं और दोस्त जिनमें ऐसी प्लेजेंट क्वालिटीज़ हो उन्हें पाना कितना स्ट्रेंज और दुर्लभ है। In a life composed so much, so much of odds and ends, to find a friend who has these qualities, who has and gives those qualities upon which friendship lives. ये ज़िंदगी घिसी पिटी और छोटे छोटे टुकड़ों में कई भागों में बटी है और ऐसी ज़िंदगी में ऐसे दोस्तों का होना जो इन क्वालिटीज़ पर फोकस करते हैं, इन्हीं पर दोस्ती टिकी होती है। How much it means that I say this to you, without this friendship life what cauchemar. ये दोस्ती मेरे लिए इतनी मायने रखती है कि मैं आपसे ये कहती हूँ कि ऐसे दोस्तों के बिना ज़िंदगी अनबियरेबल और निरर्थक होगी। तो लेडी ने अपनी बात कह दी और अब लेडी के फ्रेंडशिप के ऑफर पर यंग मैन की प्रतिक्रिया बताई गई है। Among the windings of the violin and the ariets of cracked cornets inside my brain a dull tom-tom begins. Winding यानी टेढ़ा मेढ़ा और एरिएट्स यानी अ शॉर्ट एरिया यानी एक तरह का गीत। तो लेडी के शब्द यंग मैन को वायलिन की ट्यून्स और टूटे हुए ट्रम्पेट्स की मेलोडी जैसे लगते हैं। उसके दिमाग में टमटम, जो ड्रम का एक टाइप है, उसकी डल आवाज़ से शुरू हो जाती है। Absurdly hammering a prelude of its own, capricious monotone that is at least one definite false note. जो बातचीत हुई उनके बीच वो प्लेजेंट या स्वीट नहीं थी, वो ड्रम की किसी हार्श साउंड की तरह थी। लेडी के शब्द इनहारमोनियस थे और फॉल्स नोट में थे।
Let us take the air in a tobacco trance, admire the monuments, discuss the late events. और वो यंग मैन अपने माइंड को रिलैक्स करने के लिए बाहर तंबाकू स्मोक करता है और इस इंसिडेंट को भूलने के लिए वो मॉन्यूमेंट्स यानी स्मारकों की प्रशंसा करेगा या फिर हाल में जो इवेंट्स हुए हैं उन्हें डिस्कस करेगा। Correct our watches by the public clocks, then sit for half an hour and drink our bocks. या फिर सार्वजनिक घड़ियों द्वारा दिखाए गए समय द्वारा उसकी घड़ी का समय सही करे, या फिर कहीं किसी गॉसिप में आश्रय लेगा या डार्क बियर पिएगा। Now that lilacs are in bloom, she has a bowl of lilacs in her room and twists one in his fingers while she talks. तो पोएम के सेकेंड पार्ट की ओपनिंग स्प्रिंग सीजन में होती है जब लाइलैक्स के फूल खिलते हैं और लेडी अपने रूम में लाइलैक्स से भरा एक कटोरा या बाउल लाती है और यंग मैन से बात करती है और एक लाइलैक के फूल को अपनी उंगलियों में गूंथ रही है। Ah, my friend, you do not know, you do not know what life is. You who hold it in your hand, you let it flow from you, you let it flow. और लवर से कहती है, माय फ्रेंड, तुम जिंदगी की खुशी को नहीं जानते। तुम जवान हो और तुम्हें अपनी लाइफ एंजॉय करनी चाहिए, अपनी जवानी की सुंदरता को खिलने दो और अपनी ज़िंदगी में बहने दो, यानी तुम लाइफ के मज़े लो। And youth is cruel and has no remorse and smiles at situations which it cannot see. I smile of course and go on drinking tea. और तुम यंग हो इसलिए तुम क्रूअल हो, निष्ठुर हो। तुम जिन सिचुएशंस को, परिस्थितियों को समझ नहीं पाते उन पर बस स्माइल कर देते हो। यानी यहाँ लेडी अपने प्यार की तरफ इशारा कर रही है और यूथ को उसकी लैक ऑफ रिस्पॉन्स के कारण फटकार रही है। I smile of course and go on drinking tea. Young man lady की बातों से इम्प्रेस नहीं होता और इसलिए वो चाय पीना कंटिन्यू रखता है। Yet with these April sunsets that somehow recall my buried life and Paris in the spring. Lady अपनी बात चालू रखती है कि इन अप्रैल के सनसेट्स के साथ मुझे अपनी पुरानी ज़िंदगी याद आती है और मेरा पेरिस में स्प्रिंग सीजन के समय रुकना। I feel immeasurably at peace and find the world to be wonderful and youthful after all. Lady अपने सुंदर पास्ट को याद करती है जिसमें वो भी यंग और ब्यूटीफुल थी और अपार शांति में थी। The voice returns like the insistent out of tune of a broken violin on an August afternoon. Lady के शब्द कर्कश बेसुरे लगते हैं जैसे अगस्त के किसी दिन में किसी टूटे हुए वायलिन के बजने पर निकलते नोट।
I am always sure that you understand my feelings, always sure that you feel. आगे लेडी कहती है कि मैं श्योर हूँ कि तुम मेरी फीलिंग्स को समझते होगे और तुम भी फील या महसूस करते होगे। Sure that across the gulf you reach your hand, you are invulnerable, you have no Achilles heel. Lady कहती है कि हमारे बीच ये जो दूरियां हैं, खाई है, ये तुम्हारे द्वारा बढ़ाए गए दोस्ती के हाथ से भर सकती है। तुम्हें परास्त नहीं किया जा सकता, तुम्हारी कोई कमजोरी नहीं है। एकिल्स हील यानी weak point. You will go on and when you have prevailed, you can say at this point many a one has failed. तुम अपने ही तरीके से आगे बढ़ते जाओगे और जब तुम और तब तुम ये कह सकते हो कि कई ऐसे रिलेशनशिप इंटीमेसी तक नहीं पहुंचते। But what have I, but what have I my friend to give you, what can you receive from me? यानी तुम तो यंग हो, जवान हो, पर मेरे पास क्या है? मेरे पास तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं है। Only the friendship and sympathy of one about to reach her journey's end, if I shall sit here serving tea to friends. यानी मेरे पास तुम्हें देने के लिए सिर्फ दोस्ती है, चूँकि मैं अब बूढ़ी हो चुकी हूँ, मेरी ज़िंदगी अब बस ख़त्म होने को है और शायद मेरे पास करने को कुछ नहीं बचे और मैं अपने दोस्तों को चाय सर्व करूँ। I take my hat, how can I make a cowardly amends for what she has said to me? Young man अपनी हैट उठाता है और बाहर आ जाता है। ये उसके लिए अशोभनीय होगा अगर वो लेडी के प्यार को एक्सेप्ट करे या रिस्पॉन्ड करे। वो लेडी के कहने पर कोई बदलाव नहीं कर सकता। You will see me any morning in the park reading the comics and sporting page. और शायद वो उसे भूलने के लिए पार्क में मॉर्निंग वॉक करता दिख जाएगा या फिर न्यूज़पेपर के कॉमिक्स या स्पोर्ट पेज पढ़ते हुए। Particularly, I remark an English countess goes upon the stage, a Greek was murdered at a Polish dance, another bank defaulter has confessed. वो पढ़ेगा कि एक इंग्लिश काउंटेस यानी कुलीन स्त्री एक एक्ट्रेस बन गई, या किसी ग्रीक का डांस परफॉर्मेंस के समय मर्डर कर दिया गया, या किसी बैंक डिफॉल्टर यानी बाकीदार ने अपना गुनाह कबूल कर दिया। I keep my countenance, I remain self possessed. तो यंग मैन अपने आप को शांत और कॉन्फिडेंट रखने की कोशिश करता है। Except when a street piano, mechanical and fired and tired, reiterates some worn out common song. लेकिन वो कामनेस डिस्टर्ब हो जाती है जब स्ट्रीट पियानो के नोट कोई पुरानी जानी पहचानी सी टोन बजा देते हैं, यानी चूंकि लेडी के वर्ड भी उसे ऐसे ही लगते थे।
With the smell of hyacinth across the garden, या फिर गार्डन में जब हाइसिंथ फूलों की महक उसके पास से गुजरती है, recalling things that other people have desired, are these ideas right or wrong? तो ये चीज़ें उसे उस औरत और प्यार की याद दिलाती है जिसकी कई लोग कामना करते हैं, लेकिन इसने रिजेक्ट कर दिया। और यंग मैन ये नहीं जानता कि ये सही है या गलत कि वो एक बूढ़ी औरत के प्यार से दूर भाग रहा है। The October night comes down, returning as before, except for a slight sensation of being ill at ease. अब उस बूढ़ी औरत और यंग मैन की तीसरी मीटिंग ऑटम सीजन में होती है। अक्टूबर की एक रात है और यंग मैन बेमन से उस औरत के घर पर आया है। I mount the stairs and turns the handle of the door and feel as if I had mounted on my hands and knees. और उसे सीढ़ियाँ चढ़ते हुए डिस्कम्फर्ट यानी घबराहट हो रही थी। ऐसा लगता है जैसे वो अपने हाथों और घुटनों पर चढ़कर आया हो। वो यहाँ लेडी को ये बताने आया है कि वो विदेश जा रहा है और दोबारा उससे नहीं मिल पाएगा। And so you are going abroad and when do you return? But, but that's a useless question. Lady को इसकी ही उम्मीद थी। वो कहती है कि तुम विदेश जा रहे हो, तुम वापस कब आओगे? लेकिन ये एक व्यर्थ सवाल है। You hardly know when you are coming back. You will find so much to learn. In fact, तुम भी ये नहीं बता सकते कि तुम कब वापस आओगे, और बाहर तुम कई नए लोगों से मिलोगे और कई नई चीज़ें सीखोगे। My smile falls having among the bric-a-brac. Perhaps you can write to me. My self-possession flares up for a second. This is as I had recon- This is as I had reckoned. अब चूंकि यंग मैन को ये नहीं पता कि वो क्या बोले तो वो स्माइल कर देता है, जो कि काफ़ी ऑकवर्ड लगती है रूम में कई आर्टिकल्स से किए गए डेकोरेशंस के बीच। लेडी कहती है तुम मुझे लेटर्स लिख सकते हो। यंग मैन को लेडी से ऐसे वर्ड्स ही एक्सपेक्टेड थे, तो वो एक मोमेंट के लिए कॉन्फिडेंट फील करता है। I have been wondering frequently of late why we have not developed into friends. Lady serious होती है और पूछती है, मुझे आश्चर्य हो रहा है, शुरुआत कभी भी अंत क्या होगा ये नहीं बता सकती। हम लोग दोस्त या लवर क्यों नहीं बन पाए? यहाँ वो रिलेशनशिप की शुरुआत की तरफ इशारा करती है। I feel like one who smiles and turning shall remark suddenly his expression in a glass. Young man smile करने की कोशिश करता है लेकिन उसे बहुत ऑकवर्ड लगता है, जैसे कोई आदमी शीशे में देखता है और खुद की तस्वीर पर सरप्राइज्ड हो जाता है। My self possession gutters, we are really in the dark. और उसका आत्मसंयम खत्म हो जाता है और उसे नहीं पता वो क्या कहे क्या करे।
For everybody said so, all our friends, they all were sure for our feelings would relate so closely. Lady अपनी बात कंटिन्यू रखती है कि हर कोई इंक्लूडिंग हमारे फ्रेंड्स, सबको ये लगता था कि हमारी दोस्ती आगे बढ़ेगी और इंटीमेट होगी। I myself can hardly understand, we must leave it now to fate. मैं भी शायद ही एक्सप्लेन कर पाऊँ कि क्यों हमारी दोस्ती प्यार में नहीं बदली, तो इसे अब किस्मत पर ही छोड़ देना चाहिए। You will write at any rate, perhaps it is not too late. I shall sit here serving tea to friends. किसी भी कीमत पर प्लीज़ मुझे लेटर्स लिखना। शायद अब बहुत देर हो चुकी है कि एक यंग मैन प्यार करे। शायद मुझे यहीं रहकर दोस्तों को चाय सर्व करनी चाहिए। And I must borrow every changing shape to find expression. Lady के वर्ड्स अब यंग मैन को बर्दाश्त नहीं हो रहे थे कि अब इस सीन से वो भाग जाना चाहता है। Dance dance like a dancing bear, cry like a parrot, chatter like an ape. वो इस सिचुएशन से भागने के लिए डांसिंग बियर में बदलने को तैयार है या किसी बोलते तोते में या फिर किसी एप की तरह बकबक करने को भी तैयार है। Let us take the air in a tobacco trance. उसे बाहर जाना चाहिए और स्मोक करके हो सकता है उसे रिलैक्स फील हो। Well, and what if she should die some afternoon? Afternoon grey and smoky, evening yellow and rose. Young man के दिमाग में उस लेडी के ही विचार भरे हुए हैं। वो सोचता है कि शायद ये लेडी किसी दिन दिल टूटने के कारण मर जाएगी, जब वो दिन धुंधला और धुंध से भरा होगा और शाम पीली और गुलाबी होगी। Should die and leave me sitting pen in hand with the smoke coming down above the house tops. Perhaps वो आदमी अपने घर पर हाथों में पेन लिए बैठा हो और स्मोक को मकान की छतों पर उतरते देखे। Doubtful for a while, not knowing what to feel or if I understand or whether wise or foolish, tardy or too soon. हो सकता है उसकी फीलिंग्स पेचीदा हो, कॉम्प्लेक्स हो और डाउटफुल हो कि आखिरकार उसे फील क्या करना चाहिए, वो नहीं समझ पा रहा कि लेडी के मरने पर वो उसके लिए क्या फील करेगा। क्या उसका प्यार ठुकरा कर उस, उसने होशियारी का काम किया या बेवकूफ़ी का, और उसने प्रतिक्रिया देने में बहुत जल्दबाजी कर दी या बहुत देर कर दी। Would she not have the advantage after all? लेकिन लेडी का एक एडवांटेज है कि वो पहले मर जाएगी और शांति प्राप्त कर लेगी। This music is successful with a dying fall. Dying fall, इसके साथ जो म्यूजिक है वो यंग मैन के अंदर की फीलिंग की गूंज है, प्रतिध्वनि है।
Now that we talk of dying and should I have the right to smile? और अब चूंकि स्पीकर डेथ की बात कर रहा है, वो अपनी परेशान या अशांत सोल की, आत्मा की फीलिंग कैसे एक्सप्रेस करे? क्या उसे स्माइल करने का अधिकार है? क्या वो अपने इस कंफ्यूजन और फ्रस्ट्रेशन से उबर पाएगा? और इस तरह से पोएम इस क्वेश्चन के साथ ख़त्म हो जाती है। Thank you.